नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। आने वाली है सावन महीने की शिवरात्रि। सावन की शिवरात्रि बहुत ही पावन दिन है और समस्त प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए भोलेनाथ की सेवा के लिए सबसे महत्वपूर्ण दिन माना जाता है। सावन शिवरात्रि कब से शुरू हो रहा है, तिथि क्या है, तो देखिए 2 अगस्त दोपहर को तीन बजकर अट्ठाईस मिनट से तिथि शुरू हो जा रही है और समाप्त हो रही है तीन अगस्त तीन बजकर पचास मिनट तक। यानी कि शिवरात्रि का जो तिथि हमें मिल रही है वो दो अगस्त के दिन मिल रही है। पूजा हमें रात या प्रदोष काल में करनी है। और आगे आपको बताती हूँ कि पूजा कैसे करने हैं। साथ साथ मैं आपको बताऊंगी पारण के समय क्या रहेगा, प्रदोष काल का पूजा का समय क्या रहेगा और इस दिन आप विशेष क्या उपाय कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करती हूँ आज का पूजा विधि। तो देखिए सबसे पहले सुबह सुबह उठिए, नहा धो के अच्छे वस्त्र धारण कीजिएगा। काला, नीला, पीला वस्त्र मत धारण कीजिएगा। कोई भी लाइट कलर, येलो, सफ़ेद या लाल, गुलाबी, ग्रीन इत्यादि वस्त्र आप धारण कर सकते हैं। फिर एक चौकी बिछा लेंगे, उसके ऊपर सफ़ेद कलर का आसन लगाएंगे, दीपक प्रज्वलित कर लेंगे और हमारे शिवलिंग को हम ले लेंगे। शिवलिंग से की ही पूजा इस दिन विशेष रूप से किया जाता है। साथ में ही हमने भगवान शिव जी के पूरे शिव परिवार का फोटो रखा है। आपके पास फोटो मूर्ति जो भी है आप वो जरूर पूजा में शामिल कीजिएगा, क्योंकि भगवान शिव जी की पूजा जब पूरे शिव परिवार के साथ होता है तो उसका महत्व कुछ और ही होती है और जरूर हमें करनी चाहिए। इसके बाद देखिए शिव जी की कोई भी पूजा में अभिषेक विशेष महत्व रखते हैं। शिव जी के तीन बार स्नान करवाया जाता है। पहली बार आप गंगा जल मिश्रित शुद्ध जल से स्नान कराएं, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए। फिर शुद्ध जल से स्नान कराने के बाद दूध से या पंचामृत से स्नान कराएं और उसके बाद फिर से एक बार शुद्धिकरण यानी कि शुद्ध जल से स्नान कराएं। इसके बाद भगवान शिव जी के अगर आपने पार्थिव शिवलिंग लिया है मिट्टी की बनी हुई, तो आप शिवलिंग को यहाँ से नहीं हटाएंगे, बिल्कुल हाथ नहीं लगाएंगे, वहीं पे पूजा करेंगे। और अगर आपका कहीं इस तरह का स्टोन का या किसी और चीज़ का बना हुआ शिवलिंग है जो नित्य पूजा आपका घर पर करते हैं, वो उनके ही पूजा आप कर रहे हैं, तो आप उनको अच्छी तरह से अंगोपोषण कर लीजिए, चावल का आसन लगाइए और फिर शिवलिंग को स्थापित कीजिए। फिर थोड़ी सी जल लेके हम भगवान का स्नान करा देंगे। ओम नमः शिवाय, ओम पार्वती माता नमो नमः, ओम गंग गणेशाय नमो नमः। इस तरह से सभी का मन में ध्यान करते हुए हम सबके स्नान कराएंगे, तिलक करेंगे, अष्टगंधा तिलक करेंगे। एक बात का ध्यान रखें, भगवान शिव जी को कभी भी रोली, कुमकुम, हल्दी, मेहंदी के टीका वगैरह नहीं लगता है, तो आप केवल मात्र भस्म और चंदन का टीका लगाएंगे। माता रानी को आप सिंदूर का टीका लगाए, गणेश जी को आप सिंदूर का टीका, हल्दी का टीका, चंदन का टीका लगा सकते हैं। तो इस तरह से पूरे शिव परिवार को हम टीका कर लेंगे और भगवान शिव जी के ऊपर चंदन का प्रलेप जरूर कीजिएगा। चंदन का त्रिपुंड बना सकते हैं, चंदन का टीका कर सकते हैं, साथ साथ में भस्म, आबीर, गुलाल इत्यादि चढ़ा सकते हैं। इसके बाद हम वस्त्र रूपी कलावा समर्पित करेंगे और समस्त शिव परिवार को हम जनेऊ समर्पित करेंगे। तो देखिए गणेश जी के लिए अगर हो सके तो पीला जनेऊ ले लीजिएगा, बाकी आप सफ़ेद जनेऊ भी ले सकते हैं। इसके बाद हम कलावा स्वरूप वस्त्र समर्पित करेंगे। अगर आपने माता के लिए चुनरी लाए हैं, हरा चुनरी अर्पण करना इस दिन बहुत अच्छा रहता है, तो अगर चुनरी लाए हैं तब चुनरी जरूर माँ को समर्पण करें।
माता के लिए लाल फूल चढ़ाए, भगवान गणेश जी के लिए लाल फूल चढ़ाए और 21 दुर्बा का एक मतलब एक गांठ बांध के भगवान गणेश जी को जरूर चढ़ाना। तेज बुद्धि के लिए, बच्चों के लिए बहुत बड़ा उपाय है, आप जरूर कर लेना। इसके बाद देखिए सभी समस्त भगवान को हम फूल चढ़ाएंगे। अगर भगवान शिव जी की प्रिय आकड़े के फूल, आकंद के फूल यानी कि धतूरा का फूल आपको मिल जाता है तो वो सब जरूर चढ़ाए। कनेर के फूल मिल जाता है जरूर चढ़ाए, नहीं तो जो भी फूल आपके पास सफ़ेद फूल अवेलेबल है वो सारे फूल आप भगवान के सभी परिवारजनों को चढ़ाए। इसके बाद देखिए बेल पत्र सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। भगवान शिव जी की पूजा में आपको बेल पत्र का व्यवहार जरूर करनी चाहिए। इसमें आप ओम लिखिए या चंदन का टीका दीजिए या अपनी मनोकामना इसमें आप लिख सकते हैं। जैसे आप विवाह के लिए पूजा कर रहे हैं या संतान प्राप्ति के लिए या नौकरी के लिए, तो वो भी आप लिख सकते हैं। लिख के उल्टा करके, यानी कि जो चिकना पार्ट होगा वो भगवान शिव जी के शिवलिंग को टच कराते हुए उल्टा करते हुए आपको इस तरह से एक एक करके शिवलिंग के ऊपर बेलपत्र चढ़ाना है। बेलपत्र आपको कितनी संख्या में चढ़ाना है इसका कोई मतलब लिमिट नहीं है। आप 3, 7, 5 वहाँ तो एक भी चढ़ा सकते हैं और 1 लाख भी चढ़ा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद भगवान शिव जी की सभी प्रिय वस्तुएं हम एक एक करके चढ़ाएंगे। शमी के पत्ते, धतूरा के फल, फूल इत्यादि जो भी आपको मिल जाएगा, बेल, बेलपत्र, वो सारी चीज़ें चढ़ाइए। फिर हम अक्षत चढ़ाएंगे। अखंड लक्ष्मी प्राप्ति के लिए अक्षत इस दिन जरूर चढ़ाए। अक्षत में थोड़ी सी दूध या थोड़ी सी जल, गंगा जल मिक्स करके फिर चढ़ाना। फिर भगवान को हम धूप दिखाएंगे, दीप दिखाएंगे और इसके बाद जो है ना माता पार्वती को आज सुहाग का सामग्री जरूर अर्पण करना चाहिए। चाहे आप 5 सामग्री अर्पण करें, 3 करें, 2 करें या 16 सामग्री अर्पण करें, पर जरूर अर्पण करें। इसमें से कुछ सामग्री आपको खुद रखना है और कुछ आपको दान कर देनी है। आज के दिन ज़्यादा से ज़्यादा लोग फलाहारी व्रत रखते हैं तो फल का भोग भगवान को जरूर लगाए। आप दूध से बना हुआ कोई भी मिठाई की भोग लगा सकते हैं और बाद में जब आप पारण के बाद वो भोग जो है ना, अगर आपने कोई अन्न का भोग लगा दिया या तो फिर आप खीर बनाया तो पारण के बाद आपको वो ग्रहण करना है। जो लोग व्रत नहीं रखे हैं वो पहले भी ग्रहण कर सकते हैं। इसके बाद हमें हाथ में एक फूल लेनी है, थोड़ी सी जल और तिल लेनी है या आप चावल भी ले सकते हैं। और भगवान का इस, इसके बाद हम शिवरात्रि के जो व्रत कथा का बुक आता है वहाँ से व्रत कथा पढ़ लेंगे या कहीं से सुन लेंगे व्रत कथा, और लेकिन व्रत कथा हमें जरूर सुनना चाहिए। अगर आपके पास सुबेरे टाइम है तो आप सुबेरे सुन लीजिए और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप शाम को भी सुन सकते हैं। सुबह आप इस तरह से पूजन कर लीजिएगा और इसके बाद शाम को आपको दोबारा एक बार दीपदान करनी चाहिए। अगर आपने अखंड दीपक प्रज्वलित किया है तो उसमें तेल घी चेक कर लीजिएगा। अखंड दीपक दीपदान बहुत अच्छा रहता है। अखंड दीपदान कैसे होता है, आज सुबह पूजा करके आपने दीपक का स्थापना किया और अगले दिन यानी कि शिवरात्रि के नेक्स्ट डे जब आप पारण करेंगे भगवान शिव जी की पूजा का, उस वक्त आप जो है ना उस वक्त तक वो अखंड दिया प्रज्वलित रहना चाहिए एक ही चौकी पर।
और शाम के समय प्रदोष काल में भी आपको धूप दिखाना है, दीप दिखाना है, भोग प्रसाद चढ़ानी है और भगवान का कोई कथा वगैरह कर सकते हैं, चालीसा पढ़ सकते हैं, सिर्फ महापुराण का नियम लिया है तो वो पढ़ सकते हैं। शाम के समय भी आपको इसी तरह से इसी चौकी पे पूजन करनी है। चौकी आपको उसी दिन नहीं उठानी है, चौकी आपको सुबेरे लगानी है और अगले दिन सुबह पारण करने के बाद आपको चौकी हटानी है यहाँ से। और हाथ जोड़ करके भगवान से पूजा में रही कमियों के लिए हमें क्षमा प्रार्थी जरूर होना चाहिए कि भगवान हमें माफ़ कर दीजिए। और हमारे जो भी मनोकामनाएं हैं वो हम भगवान के आगे रखेंगे कि हे भगवान, यह हमारी मनोकामना है, आपके चरणों में रखा है, आप जरूर इसे पूरा करना, हमारे दुख कष्ट के निवारण करना, जो भी आपके मन में है वो आप भगवान से इस समय कह सकते हैं। तो देखिए इस तरह से बहुत ही सरल विधि से भगवान शिव जी की पूजन किया जाता है। और अगर आप मंदिर में जाके पूजन करते हैं तो व्रत कथा आप घर पर आके पढ़ सकते हैं। प्रदोष काल पूजा का समय रहेगा 2 अगस्त शाम को छः बजकर अठारह मिनट से लेकर सात बजकर फोर्टी एट मिनट्स तक। पारण का समय रहेगा 3 अगस्त सवेरे पाँच बजकर फोर्टी फोर मिनट से लेकर दोपहर को तीन बजकर फोर्टी नाइन मिनट्स तक। तो पारण के समय आपको पारण जरूर करनी चाहिए, बिना पारण का कोई भी व्रत संपूर्ण नहीं माना जाता। वीडियो अगर अच्छी लगी तो please like share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखेंगे। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी भाई बंधुओं को सावन शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।